नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है vishal gardening 83 के अंदर। आज हम आपको दिखाएँगे अमरूद का plant कैसे आपने लगाना है और कौन-कौन सी fertilizer अमरूद के plant को लगाते हुए इसकी मिट्टी के अंदर शामिल करनी है और कितने साइज़ के गमले में लगाना है। ये देखिए दोस्तों, ये हमारा अमरूद का plant है। ये ताइवान GUAVA का plant है। ये छोटे से ही plant पे फ्रूटिंग करने शुरू कर देता है। ये देखिए इसके अंदर जो बर्ड्स आ रहे हैं और ये कैसे मैच्योर हो रहा है। ये ग्रो बैग के अंदर लगा हुआ था जो कि हमने अभी नर्सरी से परचेज करा है। ये plant मान के चलिए कि हमें तकरीबन तकरीबन डेढ़ सौ रुपये का पड़ा है और ये इजीली आपको मार्केट से अवेलेबल हो जाएगा। और इस plant की बात करें तो ये plant है जो सा, इसका जो अमरूद है इसका स्वाद बिल्कुल वैसा ही रहता है, थोड़ा सा साइज़ इसका छोटा रहता है। जो आपने मार्केट में देखे हैं कुछ एक अमरूद बिकते हैं काफ़ी बड़े साइज़ के होते हैं, वन वन के जी के, उनमें वो फ्लेवर नहीं होता और वो स्वाद नहीं होता। ये ताइवान मीडियम साइज़ का GUAVA है जिसके अंदर पूरा आपको जो फ्लेवर है, पूरा स्वाद है जो सा, वो बिल्कुल जैसे नेचुरल अमरूद आता है जो हमारे यहाँ पे इंडिया के अंदर पाया जाता है, वैसा ही फ्लेवर आएगा। ये देखिए, ये गमला जो हमारा है 18 इंच का सीमेंटेड pot है जिसके अंदर हम इसको लगाएँगे। और ये देखिए हमने इसके अंदर जो, इसके अंदर हम अब मिट्टी डालेंगे, ये देखिए। और ये इसकी जो जड़ है काफ़ी अच्छी मजबूत भी है हमारे इस पौधे की, तो ये पकड़ इजीली कर जाएगा। ये जो आप सॉइल देख रहे हैं ये हमारी 50% है जो गार्डन सॉइल है और इसके अंदर हमने 30% है जो वर्मी कंपोस्ट का यूज़ करा है, मिक्स करी है। और उसके अलावा इसके अंदर हमने 20% नीम खली का भी प्रयोग करा है। और उसके बाद हमने इसके अंदर जो बोन मील भी इस्तेमाल करी है। तीन चार fertilizer को हमने यूज़ करके इसकी जो सॉइल तैयार करी है। और इसकी जो आम अमरूद की केयर की बात करें, आपको हर एक 15 से 20 दिन के बाद इसके अंदर इस plant की मिट्टी की गुडाई करनी है। गुडाई करने के एक दिन के बाद, गुडाई करने के तुरंत साथ नहीं, गुडाई करने के एक दिन के बाद आपने इसके अंदर जो fertilizer का इस्तेमाल करना है। ये जो अमरूद का plant है बहुत ही ज़्यादा इसको खाद पसंद है plant को, तो वैसे भी हम ये गमले के अंदर लगा रहे हैं इस plant को, तो हमें इसके अंदर जो है खाद का इस्तेमाल करना पड़ेगा पंद्रह पंद्रह दिन के बाद। आप इसके अंदर पंद्रह दिन के बाद गुडाई करके एक से डेढ़ इंच इसकी गुडाई करने के बाद इसके अंदर आप वर्मी कंपोस्ट का भी यूज़ कर सकते हैं, या उसके पंद्रह दिन के अंतराल के बाद इसके अंदर एक से डेढ़ चम्मच बोन मील, जो कि हड्डियों का चूरा होता है, उसका इस्तेमाल करना है आपने। बोन मील एक ऐसी खाद है जो plant को बहुत जल्दी ग्रोथ करती है और बहुत ही जल्दी फ्रूटिंग करने में भी बहुत ज़्यादा सहायता करती है। या नंबर तीन बात करें, एक जो केमिकल वाली fertilizer आती है, उसका नाम है एन पी के उन्नीस उन्नीस उन्नीस। उसको आपने डिज़ोल्व करके पानी के अंदर मिक्स करके डालना है उस खाद को। उस खाद को डालने के लिए आपको एक चम्मच वो खाद आपने डालनी है दस लीटर पानी के अंदर, और उस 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 पानी के दो जग जो है गमले के अंदर फ्रूट के plant में, जैसे हमारा अमरूद का plant है, इसके अंदर आपने डालने हैं। तो ये तो रही fertilizer की बात। उसके अलावा इसके अंदर जो आपने कभी कभी जो इसके अंदर जो कीट पतंगों की कीड़ा लगने की प्रॉब्लम आ जाती है, फ्रूट, ये मीठे फ्रूट का plant है तो इसके अंदर अमरूद में कीड़ा जल्दी लग सकता है। तो उसके लिए आपने क्या करना है दोस्तों, नीम खली का इस्तेमाल कर सकते हैं, नहीं तो नीम का तेल आता है, नीम के तेल को पानी के अंदर मिक्स करके आपने इसके ऊपर छिड़काव करना है। या मार्केट से इसके अंदर मार्केट से जो कीटनाशक दवाई मिलती है जो प्लांट्स के अंदर यूज़ होती है, उसको कम से कम मान के चलो कि पाँच एम एल लेनी है आपने, और पाँच एम एल लेने के बाद वो तकरीबन आपने एक लीटर पानी में डिज़ोल्व कर लेनी है, एक से दो लीटर पानी में, फिर उसको छिड़काव करना है, जिससे इसके अंदर जो कीट की प्रॉब्लम नहीं आएगी। और जब भी ये इसका plant फ्लावरिंग पे शुरू हो जाए तो आपने इसके अंदर वाटरिंग कम कर देनी है, क्योंकि अगर आप वाटरिंग ज़्यादा रखोगे तो ये plant का जो फूल है वो फल में तब्दील होने में थोड़ा सा दिक्कत दे सकता है। बाकी अमरूद इसका काफ़ी शानदार आएगा और आपने इस तरह से इस साइज़ के गमले के अंदर इस plant को लगाना है। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Bye bye.